सबी सात्यों को जैहिंत, कैसे हैं आप सब लोग आशा करता हूँ कि आप लोग सब भहुत ठीक होंगे और आपकी जो तैयारी है इस एकजाम को फटे करने की इस एकजाम को जीतने की इस एकजाम को पार करने की बहुत स्यांदार चल रही होगी आज के इस सेशन में हम कलाम अकेडमी सीख करने हैं अभी जो हाल ही में एक एक्जामिनेशन कंडेक्ट करवाया था पूरे राज्य भर में एक प्रिक्षा का आयूजन करवाया था उस प्रिक्षा के इस पेपर को शॉल करेंगे Language Second का एक पेपर है इसको हम शॉल करेंगे कुछ बच्चों ने एक क्वेशन पेपर मुझे सेंट किया और रिक्वेस्ट की किसर आप इसको शॉल करवा दीजीगा तो मुझे लगा कि ये बच्चों की मांग है बच्चों की डिमांड है तो क्यों ने इसको शॉल करवा दिया जाए बच्चों की इससे फाइदा मिलेगा Question number 61 to 65 आप धान देंगे कि जब आपको exam hall में question paper मिलेगा तब उसमें भी question number 61 से आपको English as second language का question paper मिलेगा यानि English के जो questions होंगे वो question number 61 से होंगे अब वहां से अपना paper solve करना सूख रू करेंगे इंगलिस का question number 61 to 65 generally unseen passage के ही होंगे जो की आपके syllabus में unit first है हमने इससे पहले भी unit first का एक test आपको solve करवा दिया है तो जो बच्चे नए हैं अज पहली बार देख रहे हैं तो वो उस test को भी देख लें यह unseen passage है जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बता रहा हूँ कि पूरा unseen passage पढ़ने की आवशकता नहीं है आपको exam में paper solve करने का तरीका पता होना चाहिए strategy पता होनी चाहिए method आपको सही आना चाहिए किस तरीके से हम question paper को tackle करेंगे किस तरीके से हम question paper को देखेंगे यह बैद्ध तो पूर्ण होता है आपको unseen passage पढ़ने की कोई आवशकता नहीं है जहां आवशकता होगी वह हम पढ़लेंगे इसलिए इसका पूरे का paraphrasing करने की कोई आवशकता नहीं है पूरे का ट्रांसलेशन करने की कोई आउशकता नहीं है सभी मीनिंग्स के आपको अर्थाना कोई आउशक नहीं है इसलिए डरने की कोई आउशकता नहीं है आपके जो पहली यूनिट है उसमें topic जो है वो है Concord उसके बाद में आपका जो linking device है वो topic है और उसके बाद जो आपका topic है वो है inferences तो आपको तीन topic के दिए ठीक से clear है तो आप इसको बहुत अच्छे से कर लेंगे देखेगा पहला जो इसमें question है question number 61 question को धान से देखेगा the sentence all is well if and is well has the fallacy of inferences वाला जो topic है inferences वाले topic को दो तरीके से एक्जाम में पूछा जा सकता है एक तो fallacy के रूप में पूछा जा सकता है inferences का मलब conclusion होता है किसी चीज का सार निकालना किसी चीज को तर्क के माध्यम से समझना तो या तो आपसे fallacies पूछेंगे fallacies का ये तरीका होता है या फिर आपसे क्या पूछते हैं आपसे पूछते हैं कि इस passes में क्या कहा हुआ है इस passes में क्या सारांस है इसका title क्या हो सकता है इस प्रकार का कोई question भी पूछा जा सकता है तो इसमें पूछा हुआ है fallacy का question Fallacy बहुस्च चांदा है, टोपिक है ति आपने नहीं पढ़ा है तो आप इसको पढ़के जुरूर चाहिएगा All is well if and is well आपके पास जो option है, पैना option है Fallacy of Ambiguity Fallacy of Ambiguity इसका दूसरा नाम होता है Fallacy of Equivocation E-Q-U-I-V-O-C-A-T-I-U-N इसका दूसरा नाम है Fallacy of Equivocation Fallacy of Equivocation में क्या होता है कि Double Meaning वाले words को यूज किया जाता है तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है Double Meaning जैसा कुछ भी नहीं है दूसरा देखिएगा Fallacy of Composition Fallacy of Composition का मतलब यह होता है कि जहां parts जो है किसी भी चीज़ के parts है और वो चीज़ हॉल यहनी complete वो चीज़ है दो चीज़ नहीं है हिसा मिला यदि जो चीज़ जो बात जो statement जो fact उसके parts के लिए सही है वो उसको complete पर भी माना जाता है उसको hall पर भी माना जाता है जिस तरी के से मानो एक के आपके पास को instrument है और उस instrument का एक हिसा कोई भी एक हिसा है instrument का जिस तरी से आपके पास torch है और torch का जो आपका switch है वो plastic का बना हुआ है P-L-A-S-T-S-E plastic का बना हुआ है तो आप इससे ये सारांस निकाल लेते हैं ये क्या है तरक दोस है तो उसको कहते है यानि किसी भी चीज़ के एक हिस्से पर जो चीज लागू होती है उसी को आप complete मान लेना हो क्या होती है तरक दोस होती है अगे देखीगा fallacy of division fallacy of division वो होती है जो fallacy of composition की just reverse होती है just उल्टा होता है इसमें part को whole मान लिया जाता है और उसमें hall को part मान लिया जाता है hall को part मान लिया जाता है जिस तरह से मानों कोई building है या फिर को institution है जिस तरह के से मैंक सर कहता हूँ कि JNU बहुत अच्छी institute है complete ठीक है ऐसा मान लिया जाता है कि JNU है अब इसका मतलब यह हुआ कि JNU का परतेक हिस्सा JNU का परतेक student JNU का परतेक teacher ही क्या है बहुत important है बहुत intelligent है बहुत repeated है JNU is a repeated institution it means every student of JNU is repeated ऐसा नहीं होता है तो इसको कहते है fallacy of division आगे तलते है fallacy of undistributed medium undistributed medium का मतलब होता है कि दो extreme point होते है सिरफ आप उनी को सही माने जिस तरीके से यह होता है कि बहुत शुबह है क्या नहीं शुबह नहीं है तो क्या रात है शुबह और रात में कि बीच का भी तो समय होता है दोपेर का समय होता है और समय होता है या शुबह या फिरा कोई कहे कि शुबह है क्या नहीं शुबह नहीं तो क्या रात है नहीं रात भी नहीं है तो इस प्रकार के जो fallacy होती हो क्या कहलाती है undistributed middle कहलाती है तो इस जो question इसका answer है all is well देखेगा ये all है ये कहरा कि ये पूरा सही है यदि इसका ये end सही है तो तो end is the part of this ये इसका हिस्सा है और ये सही ये पूरा सही है इसका मलब भी कौन सी fallacy हुई? fallacy of composition हो गई तो इसका सही answer कौन सा हो गया? be इसका सही answer हो गया आगे देखेगा ये जो question है ये आपको subject to up agreement या concord वाले topic से मिला हुआ दूसरा question I is में subject है I along with जब एक compound subject होता है क्या होता है बिटाएके compound subject वो होता है जिसमें एक से ज्यादा शब्द मिलके subject बनाते हैं तो इसमें subject कौन है I along with others ये ही तो वापूरा others तो इसका जो man subject हो वो कौन हुआ जब compound subject along with से मिलके बना हो या फिर with से मिलके बना हो या फिर beside से मिलके बना हो ठीक है? as well as से मिलके बना हो अगर इन सब से और बहुत सारे अंगलीन सब से मिलके बना हो तो उसमें वापचो होती है वो इनके पहले वाले के अनुशार और पहले कौन है I की अनुशार होनी चीए और I है अब यहाँ I के साथ क्या क्या आने चीए देखेगा ठीक है I के साथ ईज नहीं आ सकता I के साथ R नहीं आ सकता I के साथ VAR नहीं आ सकता तो निस्सी तरुप से क्या आएगा इसमें M आएगा आपको meaning समझ में आए तो ठीक है नहीं आए तो भी ठीक है आपको question solve करने से मतलब रखना है बाकी कोई मतलब नहीं है अगला है वो देखो ये भी as well as अभी बताया है मैंने आपको इसमें भी पहले वाले के नुशार तो ये जो compound subject ये है the narrator as well as his accents narrator और उसकी accents दोनुई चीजें eccentric छोड़ो क्या मतलब होता है इसका eccentric हमने संकी होती है आपको कोई मतलब नहीं है इसमें भी वाल किसके नुशार आएगी narrator के नुशार आएगी और narrator देखते हैं कैसा है singular है कैसा भी narrator? singular है तो वाल भी कैसी होनी चीए singular इसमें age भी singular है r भी r नहीं है hedge भी singular है words भी singular है hedge तो नहीं आएगा क्योंकि hedge के साथ third form आनी चीए अब है age और words तो narrator और उसकी accents दोनुई क्या है authentic संकी है तो इसमें age का प्रियोग भी सही हो सकता है और words का भी सही हो सकता है passes में देखेंगे कि ये present है या past है हाला कि इसको तो मानना ही पड़ेगा कि दोनुई answer इसकी क्या है सही answer है आगे देखेगा the linking device अब जो question है वो linking device है the linking device of which the linking device in which of the sentence expresses a sequence इन में से कौन से sentence में एक linking device यूज हुई है जो linking device sequence बता रही है sequence यानि करम बता रही है इसके बाद ये इसके बाद ये इसके बाद ये इसके बाद ये पहला देखेगा बहुत चांदा topic है linking devices का, अच्छे से पढ़ जाना, I was asked to check a bath, मुझे नहाने के लिए कहा गया, bet I did not, लेकिन मैंने नहीं किया, तो यहां bet जो है, यह linking device है, और यह sequence नहीं बता रही है, यह contrast बता रही है, क्या बता रही है, यह contrast बता रही है, तो जब contrast पुछते, तो यह सही होता, यह नहीं है, आगे दखिएगा, I first laughed loudly, पहले मैं खुब हसा, and then wept bitterly, और फिर बुरी तरह से रोया, पहले यह किया, फिर बाद में यह किया, ठीक है, तो यह करम बता रहे है कि नहीं बता रहे है, मैंने पहले यह किया, फस्ट और उसके बाद यह किया, तो यह आपका sequence बता रहा है, क्या बता रहा है, sequence बता रहा है, ठीक है, I first, तो यह sequence बता रहा है, first के बाद then, पूछ रहा है इनमें कौन से linking devices हैं, तो यह करम बता रहे है, तो इस sentence में क्या बता रहे है, करम बता रहे है, first है, second है, यह सब के सब सिक्वेंस और ये करम बताते हैं father asked me why I did not ये कारण बता रहा है region इसमें जो why ये क्या बता रहा है region बता रहा है कारण तो ये भी हमें नहीं है और I along with इसमें तो बाकि कुछ है नहीं तो इसका सही answer कौन सा हो गया भी बताएगा इसका सही answer कौन सा है इसका सही answer B हो गया है आगे देखिएगा total conjunctions in the sentence एक sentence है ये इसमें आप से पूछें कितने conjunctions है आप sentence को पढ़ते जाएगा conjunctions को underline करते जाएगा और answer दे दिजेगा during conjunction नहीं है during preposition होता है उसके बाद में देखिएगा I नहीं है to conjunction नहीं है preposition है without conjunction नहीं है preposition है them and conjunction है तो एक लिख लिए हमने at the end of along with भी preposition है आगे देखिएगा end ये दूसरा हो गया दो उसके बाद देखिएगा when when conjunction होता है ये कितने होगे teen उसके बाद देखिएगा इसमें कहां है with नहीं है on नहीं है end ये कितने होगे 4 उसके बाद में देखिएगा but ये कितने होगे 5 और एक और है इसमें 6 when तो इसमें 6 conjunction है तो आप ये पता कर लेंगे इसमें 6 conjunction उसके बाद देखिएगा second question आपका है unseen poem का इन्होंने जो poem ली है बहुत स्यांदार poem है west wind बहुत ही स्यांदार poem है और अलग प्रकार की poem है यह अच्छा collection इनका ही है यह selection अच्छा है यह poem ली जाने चाहिए बहुत अच्छी poem है फिर कह रहा हूँ कि poem पढ़ने की कोई आउशक्ता नहीं है सीधे किस पर आजाओ? questions पर आजाओ? जब जुरूत पढ़ेगी तब पढ़ेंगे पहली line में कौन सा figure of speech यूज हुआ है? यह देखेंगे तो सीधा चलते हैं पहली line में पहले option देख लो personification, alliteration और simile कौन-कौन सी इसमें यूज हुए है? तो simile देखेंगे, alliteration देखेंगे, personification देखेंगे देखतें कौन सी पहली line है? ओ west wind ओ wild west wind एक बात तो confirm हो गई इसमें क्या है? alliteration तो इसमें है ही है यह तो confirm हो गई कि alliteration इसमें है? तो देखते हैं, option alliteration है क्या? alliteration है इसमें यानि यह answer तो बिल्कुल सही है उसके बाद और देखेंगा, और भी कुछ है कि इसमें तो गई डी option है, वो कौन सा है? बी और सी तो इसका मतलब इसमें personification है क्या यह देखते हैं ओ wild west wind दो, दाओ, यानि you breath of autumn's being यह देख, autumn जो है इसको एक capital है एक capital है जब भी आपको sentence के बीच में क्या मिले? capital later मिले, मानो आपको personification आता ही नहीं है, आपको teacher ने पढ़ा है नहीं personification, या फिर आपके ठीक से समझनी आया, तो यदि sentence के बीच में आपको capital later मिल जाए, तो मान के चलना कि वो किसका यूज है personification का यूज है, इस sentence में autumn, autumn होती है, पज़ड रिदू को क्या किया गया है personified किया गया है उसको बताया गया है कि आप क्या है breath है किसकी west wind की तो इस sentence में ने केवाल alliteration, बलकी personification का भी use हुआ है तो आपका सही answer जो है वो हो जाएगा, d, both, b and, c, clear way उसके बाद देखेगा which sentence does not have a simile in this poem इन में से कोन सा sentence में simile नहीं है, आप कोई बताना है कोन से में simile नहीं है यह जो poem लिखी हुई है terza raima में लिखी हुई है यानि 3-3 line के stringa है इसमें west wind जो लिखी हुई है उसमें 3-3 line के stringa है तो हलाकि वैसे इसमें कहीं full stop जैसा कुछ दिया हुआ नहीं है लेकिन आम मालने के 3-3 line के क्या है stringa है, तो पहली 3 line यह है तो इसमें कहीं से मिली है क्या देखते हैं कहां इसमें से मिली यह देखेगा, यह से मिली है इसमें like जिसका मालना पहला तो हो गया उसके बाद मैं अगले वाली 3 line देखीगा इसमें कहीं से मिली है क्या देखतो कहीं है क्या इसमें नजर नहीं आ रही है मुझे आप देखे का कहीं आपको से मिली नजर आ रही है तो इसमें यहां है यहां है इसमें ठीक है तो यह से मिली यहां होगे इसमें आगे देखेगा उसके बाद में लास्ट वाले में देखेगा कहा है इसमें डिस्टॉयर एंड प्रिजर वर इस लाइन में नहीं है वाइल्ड स्पीच इसमें नहीं है with living cues इसमे नहीं है driving sweet birds like इसमें है ठीक है तो इसमें है string इसने कहीं clear नहीं दे रखा है कि भी कहांत तक हम इसको string बाने तो होना यह चीए था कि तिंतील 9 का string बाना जाना चाहिए था और जब तिंतील 9 के string बानेगी तो कौन से में नहीं है 1st में नहीं है, है 1st में तो, अब हम इसको यहां से लेंगे, 1st में है confirm, ठीक है? 2nd में है क्या देखते हैं? 2nd में है या नहीं है? 2nd को पढ़िए गए एक बार अच्छे से, उसके बाद देखेगा 2nd में, यह एक लाइन, दो लाइन, तेन लाइन, च्यार लाइन, यह पांचवी लाइन में आके यहाँ है तो इसमें तो है नहीं, ठीक है second string में तो कहीं से मिली का यूज़ हो नहीं रखा है ठीक है, तो आगे सब है, तो इसमें यह आ जाएगा second string हाला कि जब यह बात बताई जाए कि अगर इस टिंजा है तो कहीं कहीं इस टिंजा का डिमार्केशन भी किया जाना चाहिए कि कहां तक इसमें इस टिंजा है वैसे कहीं भी इसमें ऐसा फुल स्टॉप जैसा नहीं दे रखा है कि जहां आपको पता चले कि इस टिंजा है देख तो आप इसको second मान के चलीगा. इसके बाद में देखेगा. The rhyme of this poem is इस poem की कोन सी rhyme है? ठीक है? अब rhyme में भी अच्छा question है इसे में. इसकी answer तो Terza rhyme होता है. ठीक है? इसमें जो rhyme है, वो कोन सी है? Terza rhyme होती है. Terza rhyme चोनी होती है. A, B, A B, C, B ठीक है, C, D, C, ये rhyme होसली है इसमें, और ये इस point की है ही rhyme, इसके मिटेट जा rhyme, बाकि feminine नहीं है, imperfect नहीं है, I rhyme नहीं है, ये क्या होती है, थोड़ा-थोड़ा इनके बारे मैं आपको बता जेता हूँ कि कौन-कौन सी rhyme होती है, कि feminine rhyme जिसमें होती है, जिसमें two unstressed syllables होते हैं, similar to होते हैं, unstressed होते हैं, उसको I rhyme का मतलब भी होता है, कि जिब spelling एक जैसी होती है, लेकिन rhyme नहीं होती है, जिसमें लोव होता है, MOV होता है, ठीक है, तो ये होती है, इसमें, imperfect होती है, जिसमें exact syllable को नहीं किया जाता है, ठीक है, sound एक जैसी आएगी, लेकिन syllable एक जैसे नहीं हो इसको देख लेंगे, एक बार आप चाहें तो इसको देख भी लें उपर, कि यह देखो, क्या मिलेगी आपको, A, B, A मिलेगी रहें इसके, यह बिंग, डेट, फिलिंग, बिंग, यह A, B, A, ठीक है, फिर देखेगा यहां से शुरू दुबारा, A, B, A, A, B, A, B, इस तरीके से इसके टेर्जा राइम होती है, वो होती है, A, B, A की बज़ाए आप उसको क्या कह सकते हैं, B, C, B भी कह सकते हैं, इसको आप B नाम देदो, तो B, C, B हो जाएगा, तो इस प्रकार की जो राइम इसकी में होती है, उसको क्या कहते हैं, टेर्जा राइम क इस line में कौन सा figure of speech है देखिएगा ये तो दोनों कुछ है नहीं assonance और consonance में आपको पता करना है consonance का मतलब होता है consonance related ठीक है और assonance का मतलब आप सब जानते ही है कि जहाँ whole sound repeat होती है तो इसमें देखो wild w i l t y spirit s p i r i t y ठीक है which ये फिर i ये रिपीट हो रही है इसमें ठीक है तो इसका सही answer क्या हो जाएगा assonance हो जाएगा consonance जैसा इसमें कुछ भी है नहीं dhynaju sister of the sparing देखो sparing में s capital है मैंने कहा था जहाँ कहीं भी आपको s capital या कोई भी word या later capital मिल जाए तो आप मान लेना क्योंकि इसका example है personification का example है तो ये भी किसका है personification का example है ये हो गया हमारा उसके बाद देखें का 71 ये model का है model auxiliary ये तो बिल्कुल आसान सा ही है you mind returning the date d e b t d e b t इसको date मत बोलना date बोलना तो would you mind होता इसमें would you mind फिर ing form आती है तो इसका answer हो जाएगा would you mind क्या आप करजा वापिस करेंगे तो would you mind होता है would you mind opening the window क्या आप खिटकी खोलेंगे would you mind opening the window तो इस परकार के sentence आप देखेंगे fragile verb ये आपके syllabus में नहीं है नए syllabus के नुशार ये नहीं है पता नहीं इन लोगों ने क्यों दे दिया लेकिन फिर भी हम देख लेते है Mr. Brown has with all our neighbors Mrs. Brown तो इस वो fall out होता है एक वर्ट fall out एन जगड़ना होता है तो अपने सभी परणोशियों से उसने जगड़ा कर लिया तो इसका fall out हो जाएगा वसे fall in का मलब collapse गिर जाना होता है fall into जबस्ती हो जाना होता है fall up का मलब भी गिरना होता है आगे दिखेगा ये idiom है I don't prefer suman मुझे suman ठीक नहीं लगती है as she is a black ship कि वो क्या है black ship है black ship का मलब क्या होता है जो आपको discourage करता हो जो आपको motivate नहीं करता हो जो आपके enjoyment को खराब करता हो जो मजों को खतम कर देता हो यानि मामले को बिगार देता हो आप बहुत अच्छी enjoy कर रहे थे और आपको रंग में भंग डाल देना एक word होता है ऐसे आदमी जो रंग में भंग डाल देता है जाम दीजेगा allergy जो होती वो melancholic poem होती है lament word आजाए इसके साथ कहीं भी आपको lament आजाए melancholic आजाए m, o, u, r, and mourn आजाए यह सारे word allergies समदित है reflective, r, e, f, l, e, c, t, i, v reflective poem आजाए pensive, p, e, n, s, i, v pensive poem आजाए तो यह सारी के सारी क्या है allergy के लिए आते है italian sonnet is divided into octave and cystit तो यह हो गया इसका octave वो cystit में आजाए italian sonnet के दूसरे नाम क्या क्या है italian sonnet के दूसरे नाम क्या है miltonic sonnet है, classical sonnet है petracon sonnet है, regular sonnet है यह सब किसके नाम है italian sonnet के नाम है तो octave, पहली 8 line को क्या करते है octave और अंतीम 6 line को क्या करते है cystit करते है speech sound can be classified into speech sound का मलब वो ही है जो sound तो sound तो vowels and consonants में ही divide होती है यह जो fricatives, africatives, plosive यह सारे के सारे क्या है यह अलग प्रकार है यह किसके है यह consonant के है diphthongs, monothongs यह कितके हैं आप सब जानते हैं, यह vowels के है तो आप से पूछा इस पी sound तो vowel और consonants के सही से जाएंगे उसके बाद देखीगा which of the following underlined sound is different इन में से कौन सी sound different है तो आपको बताना है पहला वड़ है near तो आपको इसका transcription देख लेना है near, यह इसका transcription होता है दूसरा है people तो people का यह transcription होता है people, यह इसका है आप खुद बतातेंगे कौन से यह अलग है तिसरा it it, यह इसका transcription है और c, यह इसका transcription तो बताओ भी कौन सा different है निस्टी रूप से क्या है near different है तो यह इसका सही answer हो जाएगा उसके बाद देखेगा choose the correct alternative which represents the sound given यह कौन से में है ठीक है तो वो ही काम करेंगे हम तो transcription करेंगे now का यह transcription होता है now का mule mule का transcription होता है मैं you यह you mule तो यह भी नहीं है उसके बाद में zero j, e, a यह बहुत बार पुछा हुआ है और इसका सही answer भी यह है zero तेखो यह इसका सही answer है ठीक है care care का यह होता है care तो यह किस में आई है zero में आई है तो इसका सही answer यह है बहुत बार पुछा हुआ हुए the fanatic symbol of the latest underlined in the word scratch तो यह चै है ही आप जानते हैं इसमें तो कोई दिकत नहीं है यह इसका transcription है scratch scratch यह होता है इसका transcription scratch scratch तो यह चै है तो यह चै हो जाएगा उसके बाद देखेगा which of the following begins with a different sound इनमें से कौन सा अलग sound से शुरू होता है तो को यह तो होई नहीं सकते है इसमें तो एक ही sound है sun और sun की तो इसको चोड़ेंगे यह sound है इसमें तो sun बचे दो हमारे पास एक summer है और एक superior है तो summer का transcription क्या होता है आप सब जानते हैं ऐसे लिखा जाता है से, ए, मैं, ए, रे summer ऐसे लिखा जाता है तो इसमें यह sound आती है जबकि superior में क्याता है superior में यह आता है transcription लिखते हैं इसका shoe ठीक है superior यह होता है superior ठीक है तो कौन सा हो गए इसमें यह different town हो गई अब कुछ आते हैं इसमें teaching pedagogic equations on the behalf of historical background communicative language teaching can be interpreted as इसको कैसे समझा जा सकता है इतिहासिक प्रिष्ट भूमी में तो हुआ क्या था इसमें देखे काम आप लोगों को बताता हूं थोड़ा सा कि Trim David और Henry नाम के तीन आत्मी थे एक Trim David मैंने अपने classroom teaching में बताया है बच्चों को कि इन लोगों ने एक प्रोग्राम सुरू किया था उसका नातर national functionalism and communicative approach तो उसी का developed form है तो national functional और communicative तो यह है इसका सही answer national functional syllabus उसके बाद देखे which of these is challenge of teaching English इन में से English teaching का challenge कौन सा है और emphasis on traditional grammar यह तो है traditional grammar पे ज़्यादा zone डालना challenge है fully based upon conventional teaching पूरी तरह से परंपरिक teaching पे बेस्ट करना यह भी challenge है scarcity कमी होती है skillful teachers, skillful teachers की कमी होना यह भी एक challenge है तो इसका सही answer हो जाएगा all of these a multilingual speaker has acquired and maintained at least one language during childhood that is multilingual जो speaker है उसने कम से कम एक भासा अपने बच्पन के दौरान कौन सी सीखी है primary तो सब सीखते हैं उसके लिए multilingual होने की जुरूत नहीं है first language आप सब जानते हैं उसके लिए भी नहीं है तो एक second language उसने जुरूर सीखी है तो इसका यह तभी वो multilingual speaker होगा वैसे multilingual speaker को दो से ज़्यादा भासाओं का knowledge होना चाहिए deficiency in ability to write associated with impaired handwriting यह भी syllabus से हटा दिया गया है यह errors and disorder वाले topic से था जो नहीं syllabus में नहीं है इसलिए इसको हटा दिया गया था वैसे इसका जिस graphia हो जाएगा अब psychology में यह पढ़ते हैं communicated to students in the second language बच्चों से second language में communicate करना and arranging the session of group discussion और group discussion का क्या करना session को arrange करना are implemented in वो किसमें implement किये जाते हैं session of group discussion किये जाएं उसी भासा में बोला जाएं motivation के तो कोई जुरुत नहीं है drill यानि practice होती है proportion का भी इसमें सा कुछ नहीं है तो natural process है यानि बिल्कुल उसी भासा में second language में ही बढ़ाया जाएं बिल्कुल natural तरीके से तो इसका सही answer यह हो जाएगा successful outcomes of remedial teaching are best on remedial teaching के शफल परिणाम किस पर निर्भर करते हैं teacher पर curriculum पे student पे successful outcomes of remedial teaching are best on तो हैं तो सारी चीज़ें लेकिन identification identification of the causes of the problem सबसे पहले तो इसी पर depend करेंगे ना कि आप पहचाने causes यान कारण of the problem उसमें problem किस बज़े से आई है उसके कारण को पहचाने तो यह इसका सही answer हो जाएगा remedial teaching does not include remedial teaching में क्या सामिल नहीं होता है motivational efforts होते हैं improvement सामिल होता है learning सामिल होती है extra class is not a part of remedial teaching assessment and evaluation are made for process and product दोनों के लिए classroom teaching में जो बच्चे हम से पढ़े वे हैं वो जानते हैं कि हमने इसमें करवाया है उनको process, product और मैं क्या करवाते हैं सभी teacher करवाते हैं तो इसका सही answer यह हो जाएगा यानि both a and b which of the following involves comprehensive process इनमें से कौन सा सामिल करता है comprehensive व्यापक to judge people's performance in all बच्चे की performance in all scholastic, co-scholastic, non-scholastic तो इसका सही answer हो जाता है continuous and comprehensive evaluation यह इसका सही answer हो जाएगा अब शायद यह last question है which evaluation can be set to be the sort of instructional process इनमें से instructional process कौन सी होती है तो formative जो होती है instructional process होती है यह developmental process होती है instructional process होती है जबकि यह terminal nature का होता है submitting, तो इस तरीके से हमने इस question को solve कर लिया है इस paper को और आप बताईएगा जुरूर कि आपके कितने कितने answer सही हुए है ठीक है, thank you